रिसेंटली यूक्रेन के मिनिस्टर्स की विजिट चल रही है INDIA में। अब जब से इन्वेजन हुआ है यूक्रेन पर रशिया के थ्रू, तब से इस पहली विजिट है। अब इससे ये शो हो रहा है कि यूक्रेन को कितनी ज़्यादा नीड है INDIA की इस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए, क्योंकि यूक्रेन की जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है रशिया के साथ उसको सिर्फ INDIA रिजॉल्व करा सकता है, क्योंकि INDIA और रशिया के बीच में काफ़ी पुराने रिलेशंस हैं इस वजह से। और अगस्त लास्ट ईयर में फॉरेन मिनिस्टर जो है यूक्रेन के, उन्होंने अटैक भी करा था INDIA के एनर्जी प्लान्स पर, क्योंकि वो रशिया से ऑयल परचेज करते एनर्जी सप्लाईज भी। तो उन्होंने कहा था कि इस ये जितने भी एनर्जी परचेज कर रहा है INDIA रशिया से, उसके अंदर यूक्रेनियंस का ब्लड भी है। और तो और वॉर ने INDIA के जो रिलेशंस है वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ, उनमें भी इकोनॉमिक वॉर छिड़ गई है अगेंस्ट रशिया, क्योंकि जो है अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज़ उन्होंने कुछ सैंक्शंस लगा दिए थे रशिया पर, लेकिन INDIA और कुछ और ग्लोबल साउथ की कंट्रीज़ थी उन्होंने उसे फॉलो नहीं करा, जैसे कि जापान में उनमें इन्वॉल्व है उन कंट्रीज़ ने। और साथ ही साथ INDIA ने भी रिफ्यूज़ कर दिया था टू कंडेम रशिया, रशिया को इन्वेजन को गलत कहने से। अभी जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है रशिया और यूक्रेन के बीच, इससे सिर्फ यूरोप पर ही नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड पर इफेक्ट हुआ है। यूक्रेन ये सोच रहा है कि INDIA को एक बड़ा रोल प्ले करना चाहिए पीस मेकिंग में, लेकिन जो INDIA की फॉरेन पॉलिसी है या जितनी पॉलिसीज़ है इनसे इश्यूज से रिलेटेड, वो सिर्फ एक चीज़ पर ज़्यादा फोकस करते हैं, वो है स्ट्रेटजिक न्यूट्रलिटी पर।